हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं Dr anand Vyas फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत कर रहा हूं और आशा कर रहा हूं सभी ठीक है, मस्त हैं, एंजॉय कर रहे हैं। Talent Management के सब्जेक्ट पे मैं आ गया हूं। अंतिम प्रहार की सीरीज चल रही है, द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चल रहे हैं। नाइन्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे मैं आ गया हूं। कौन सा है? कैरियर एंड सक्सेशन प्लानिंग का क्वेश्चन अपना चल रहा है, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा सर कि कैरियर और सक्सेशन प्लानिंग में क्या डिफरेंस होता है। दोनों के अलग-अलग क्वेश्चन भी बनते हैं। What is the meaning of career planning and what is the meaning of succession planning. कोई इसमें ज्यादा परेशान होने की बात नहीं है। एक मंत्र याद कर लेना, एक बात याद कर लेना, जो सक्सेशन प्लानिंग होती है ये कंपनी के लिए होती है, ठीक है। और ये जो करियर प्लानिंग होगी ना, वो एक इंडिविजुअल के लिए होगी, वो पिंटू के लिए होगी, मिस्टर पिंटू जी के लिए होगी। याद हो गया? इतना याद हो गया तो इसका डिफरेंस याद हो जाएगा। देखिए, जो कैरियर प्लानिंग होती है इसके अंदर हम क्या करते हैं, किसी इंडिविजुअल की ग्रोइंग की बात करते हैं, उसके डेवलपमेंट की बात करते हैं, सोचते हैं कि वो लेबर ज्वाइन किया या मैनेजर ज्वाइन किया तो वो उसके करियर में कब आगे बढ़ेगा, ट्रेनिंग डेवलपमेंट करके उसको एंड गोल तक कैसे पहुंचाया जाएगा, पांच साल में उसको कौन सी एक्टिविटी सिखानी, दस साल में कौन सी एक्टिविटी सिखानी, बीस साल होते होते वो कंपनी के किस लेवल पे जाएगा। दोनों में ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट की रेगुलर होती है कि मतलब कैरियर उसका प्लान क्या होगा। क्लियर हो गया? अभी डिफरेंस डिटेल में बता रहा हूं, बुक के बुकिश लाया हुआ हूं, ये रहा डिटेल, लेकिन अपन पहले ऐसे ही याद कर लेते हैं। जब सक्सेशन प्लानिंग हो रही होती है तो कंपनी लेवल पे होती है, उसके अंदर कंपनी क्या सोचती है कि पांच साल बाद, आफ्टर फाइव इयर्स मेरे को इस पोजीशन पे एक सीनियर लेवल के अकाउंटेंट की जरूरत होगी या एक सीए की जरूरत होगी। तो इसके लिए क्या मैं एक बाहर से सीए हायर करूंगा या मैं एक अकाउंटेंट को इतना कैपेबल बना दूं कि वो सीए के टास्क परफॉर्म कर सके और मैं सीए से केवल ऑडिट करवा दूं, है ना। कंपनी वाला खुद अपने अकाउंटेंट को कैपेबिलिटी बनाना चाहता है और सीए से केवल ऑडिट करा देना चाहता है जिससे कॉस्ट कटिंग हो सके, या दूसरा मेथड होगा जिसमें उसको सीए को हायर करना होगा। तो ये जब सक्सेशन प्लानिंग होती है उसके अंदर फ्यूचर की नीड को ध्यान में रख के, फ्यूचर की नीड को ध्यान में रख के, इसमें किसकी नीड ध्यान में रखी जा रही है, कंपनी की नीड ध्यान में रखी जा रही है। और कंपनी वाले ये सोच रहे हैं कि मेरे को पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, दो साल बाद जिन बंदों की रिक्वायरमेंट होगी, उनमें जो ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट होगी, उनमें जो स्किल की रिक्वायरमेंट होगी, उनमें जो एलिजिबिलिटी की रिक्वायरमेंट होगी, वो मैं फुलफिल कैसे करूंगा। ये कहलाती है सक्सेशन प्लानिंग। अगर वो उसको फुलफिल कर पाएगा तो वो मार्केट में सक्सेसफुल हो पाएगा। अब इसका डिफरेंस क्या है, बात समझ में आ गई ना? देखो कौन सी बड़ी मुश्किल बात है, ऐसी कौन सी बात है जो आप समझ नहीं सकते। सभी इतने बुद्धिजीवी जीव है, है ना।
ऐसी कोई जीवन में कोई क्वेश्चन नहीं बना जिसको MBA वाले ना निपटा सके, इसलिए चिंता ना करने का, यदि MBA कर रहे हो तो जीवन में हर समस्या का समाधान है आपके पास, ठीक है। पहली है कैरियर प्लानिंग। कैरियर प्लानिंग क्या कह रही है, मीनिंग क्या कह रहा है? Career planning is the process through which an individual select the goals and of his work life and find out the way to reach. यानी कि मैं खुद सेलेक्ट कर रहा हूं कि मेरे को लाइफ के अंदर ये बनना था, असिस्टेंट प्रोफेसर बनना, एसोसिएट प्रोफेसर बनना, टीचर बनना था, और उसके पाथवे को मैंने डिजाइन किया कि पांच साल बाद मेरे को ये ट्रेनिंग करनी होगी, दस साल बाद यह ट्रेनिंग करनी होगी। This are my career plan. Succession planning के अंदर कंपनी डिसाइड कर रही होती, कौन डिसाइड कर रहा होता है? कंपनी डिसाइड कर रही होती है। Process to spawn the develop employees, उनको क्या करना है, एम्प्लॉइज को स्पॉन्टेनियस करना है, स्पॉन्ट देखना है कि इस एम्प्लॉय के अंदर आगे बढ़ने के लिए क्या है, क्षमताएं हैं और हम इनको आगे बढ़ाते हैं। ये कंपनी के लिए है, ठीक है। कैरियर प्लान कौन करता है? कैरियर प्लान आपका करियर मैनेजमेंट करेगा, ठीक है, और जबकि यहां पर सक्सेशन मैनेजमेंट करता है। दोनों काम एचआर के ही होते हैं, ठीक है। तो प्रैक्टिकली तो कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन थियोरिटिकली यहाँ पे कैरियर मैनेजमेंट करेगा या सक्सेशन मैनेजमेंट करेगा। ये इंडिविजुअल प्रोग्रामिंग की बात करता है, ये ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेटेजी का हिस्सा होता है। ये इंडिविजुअल प्लानिंग है कि मिस्टर राम ने हमारे यहाँ कंपनी में ज्वाइन करा तो उनको कंपनी में पांच साल बाद किस पोजीशन पे ले जाया जाएगा, ये उनकी करियर प्लान है। लेकिन मेरे पांच साल बाद हमको किसकी जरूरत होगी, ये हमारी सक्सेशन प्लानिंग है। पोजिशनिंग, डिफरेंट पोजीशन कराया जाता है, one position one employee hold the different positions. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देखना ध्यान से समझना इस पॉइंट को। जब मैं करियर प्लान कर रहा हूं तो एक एम्प्लॉय को बहुत सारी पोजीशन पे काम कराया जाता हूं, यानी कि वो मैकेनिकल इंजीनियर भी बनेगा, वो मार्केटिंग का एग्जीक्यूटिव बनेगा, वो सेल्स भी देखेगा और रिसेप्शन का भी काम देखेगा, वो अकाउंटेंट का भी थोड़ा मोटा काम देखेगा, तो उसको डिफरेंट टास्क दिए जा रहे हैं। लेकिन यहां पर जब सक्सेशन प्लानिंग होगी तो एक जॉब को मल्टीपल लोगों से कराया जाएगा। जैसे कि अकाउंटेंट का काम कभी सीनियर ने करा, कभी जूनियर ने करा, कभी ए ने करा, कभी बी ने करा, कभी सी ने करा, एक ही पोजीशन का काम। क्यों? क्योंकि मान लेते हैं <coughs> ए कंपनी छोड़ के चला गया, ए कंपनी छोड़ के चला गया तो उसकी जगह बी तैयार है, बी नहीं तो सी तैयार है, तो ये कहलाती है हमारी सक्सेशन प्लानिंग। लेकिन जब मैं करियर डेवलपमेंट की बात करूंगा तो सी से मल्टीपल टास्क कराऊंगा, ठीक है। और जब मैं सक्सेशन प्लानिंग की बात करूंगा तो एक पोजीशन मल्टीपल लोगों से करा रहा हूं। This is the difference, main difference जिसको बोला जाता है, ठीक है। इंश्योर क्या करते हैं? करियर प्लानिंग इंश्योर करती है पर्टिकुलर वंस के करियर के लिए, इंडिविजुअल के करियर के लिए, और ये कंपनी के लिए सक्सेस इंश्योर करती है। I hope clear हो गया होगा, इंपॉर्टेंस डिफरेंस क्लियर हो गया है, और दोनों ही अपने आप में जरूरी है, लेकिन ज्यादा जरूरी क्या है कंपनी के लिए? Succession planning rather than career planning. एक एनालिटिकल वे के अंदर भी पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। क्लियर है ना? जल्दी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। मस्त रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, और आप सभी के प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।